हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आज आप सभी को 2024 का सामाजिक विज्ञान का जो पेपर वायरल है, इस पेपर का आप सभी को हल बताने वाले हैं। 7 मार्च को, ठीक है, जो यहाँ पे पेपर आप कराएंगे यही पेपर आपको सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा। आपको साथ में जो मानचित्र से संबंधित जो आपके सवाल पूछे जाते हैं, आपको मानचित्र पे भर के भी बताएंगे कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में मानचित्र वाले सवालों को कैसे करेंगे, और साथ में इस पेपर का हल भी बताने वाले हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, आप सभी का सामाजिक विज्ञान का जो पेपर 7 मार्च का है, उसका एक प्रकार की ये वायरल पेपर है। इस पेपर का आप संपूर्ण हल जरूर देखिए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स देखिए, जब भी आपको सामाजिक विज्ञान का प्रश्न पत्र इस प्रकार से मिलेगा तो यहाँ पे लिखा रहता है समय, जो समय रहता है 3 घंटा आपको 15 मिनट का संपूर्ण समय मिलेगा, और पूर्णांक जो रहेगा आपको टोटल 70 नंबर का रहता है। तो इस पेपर का आपको संपूर्ण हल जरूर देखना है, ठीक है। आप यदि 6 मार्च को रात को भी इसको देख लेते हैं ना, तो आपके 100% आप 70 में आप आसानी से 70 ला सकते हैं। तो इस पेपर को आप ज़रूर देखिए। देखिए, यहाँ पे नोट दिया रहता है कि आपके 15 मिनट जो होता है प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित रहता है। यहाँ पे इसके कुछ निर्देश दिए जाते हैं। पहला निर्देश क्या है कि सभी प्रश्न करना आपके लिए अनिवार्य है। सेकेंड निर्देश होता है कि इसके दो खंड होते हैं, खंड और खंड ब में दो भागों में विभाजित होगा। खंड अ में एक अंक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न रहते हैं, जिसका उत्तर आपको ओ एम आर सीट पर देना रहेगा। आप सभी को पता है कि जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न हैं उनका उसका आंसर आपको ओ एम आर सीट पर देना रहता है। खंड अ के जितने भी ओ एम आर सीट पर उत्तर आप लिखेंगे, ओ एम आर सीट एक बार भर देने के बाद उसको काटना नहीं है, ना इरेजर ना वाइटनर का प्रयोग करना है। ये सभी निर्देश आप सभी को पहले से पता है। अगला देखिए, जो खंड ब है, खंड ब में 50 अंक के वर्णनात्मक प्रश्न रहेंगे। इस खंड में देखिए, इस जो निर्देश दिया इसको आप जान लीजिए, ये आपके सभी के लिए इम्पोर्टेंट निर्देश है। इसमें क्या है कि वर्णात्मक फर्स्ट रहेगा, वर्णात्मक सेकंड रहेगा, साथ में आपको मानचित्र से संबंधित दो प्रश्न रहते हैं। इस निर्देश को आपका जानना जरूरी है। खंड ब जो होता है सभी प्रश्न करना आपके लिए जरूरी है और सभी ये निर्देश आप सभी को पहले से पता है, ठीक है। तो इस निर्देश के बारे में आपको कोई खास जानने की ज़रूरत नहीं है। चलिए फ्रेंड्स, सीधे आपको प्रश्न पे लेकर चलते हैं और सभी प्रश्न आपको हल करके बताते हैं।
खंड अ, ठीक है, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। देखिए एक भी प्रश्न को आप स्किप मत कीजिएगा, जितने भी क्वेश्चन है आप सभी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वही क्वेश्चन आपको करा रहे हैं, ठीक है। इन क्वेश्चनों को आप एक दो बार देख के इन प्रश्नों को एकदम रट लीजिए। पहला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित नेताओं में से किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया था? तो ऑप्शन आपके सामने है कि विक्टर इमैनुअल द्वितीय ने बनाया था, या जूसेपी मेत्सिनी ने, या काउंट काबूर, या जूसेपी गैरीबाल्डी ने बनाया था। तो यंग इटली जो बनाया था वो किसने बनाया था? जूसेपी मेत्सिनी ने बनाया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि यंग इटली जो बनाए थे जूसेपी मेत्सिनी के द्वारा बनाया गया था। देखिए अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से किसे 1871 में जर्मनी का प्रथम सम्राट घोषित किया गया था? तो प्रथम सम्राट किसे घोषित किया गया था, इस प्रश्न को एकदम याद कर लीजिए, ठीक है। कैसर विलियम प्रथम थे, विलियम द्वितीय थे, या फ्रेडरिक विल्हेम प्रथम, या ऑटोवान बिस्मार्क थे, ठीक है। तो देखिए जिसे आप जर्मनी का प्रथम सम्राट घोषित किया गया था वह कैसर विलियम प्रथम थे। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो जर्मन का प्रथम सम्राट कौन थे? कैसर विलियम प्रथम। अगला प्रश्न देखिए आप तीसरा नंबर का, ठीक है। सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था? तो इसे आप जरूर याद रखिए, एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, एकदम याद कर लीजिए कि सत्रह सौ नवासी में फ्रांस के किस प्रकार का शासन था आपका वो बताना है। सीमित राजतंत्र था, असीमित राजतंत्र था, कुलीन तंत्र था, या लोकतंत्र था, ठीक है। देखिए वहाँ का जो शासन था असीमित राजतंत्र था। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि ब्रिटेन में कार्न कानून समाप्त करने का क्या कारण था? तो देखिए कार्न कानून बहुत एग्जाम में आपके आता है कि कार्न कानून समाप्त करने का मेन रीज़न क्या था। तो उसका मेन रीज़न जो था कार्न आयात पर क्या था, नियंत्रण था। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए पांचवा नंबर का कि 1944 में ब्रेटन वुड्स कहाँ आयोजित किया गया था? तो इस प्रश्न को भी साथ में याद रखिए कि ब्रेटन वुड्स जो सम्मेलन कहाँ पे किया गया था। तो ये जो ब्रेटन वुड्स जो सम्मेलन था आपका अमेरिका में क्या किया गया था। तो ब्रेटन वुड्स जो सम्मेलन था कहाँ पे किया गया था, अमेरिका में। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला छठवां नंबर का देखिए कि निम्नलिखित में से कौन विषय संघ सूची में है। तो देखिए आप संघ सूची से संबंधित, राज्य सूची से संबंधित जितने भी आपके प्रश्न हैं उसको जरूर आप पढ़ लीजिएगा कि संघ सूची का विषय कौन सा है। यहाँ पे प्रतिरक्षा, कृषि, व्यापार या शिक्षा। तो यहाँ पे आपका जो हो जाएगा प्रतिरक्षा जो होता है आपका संघ सूची का विषय माना जाता है, ठीक है। जबकि शिक्षा जो होता है आपका समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, इसको याद रखिएगा, समवर्ती सूची के अंतर्गत शिक्षा आता है। जबकि कृषि और व्यापार जो होता है आपका राज्य सूची का विषय के अंतर्गत आ जाता है। कृषि और व्यापार किसके अंतर्गत? राज्य सूची के अंतर्गत, जबकि शिक्षा आपका समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, ठीक है। देखिए आपका अगला नंबर का सातवां नंबर का है कि श्रीलंका में कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है। तो आप सभी को पता है कि जो श्रीलंका है उसमें कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है, तो वो है आपका सिन्हली। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका सी वाला हो जाएगा कि श्रीलंका में आपका सिन्हली बहुसंख्यक वर्ग पाए जाते हैं। अगला देखिए आठ नंबर का कि निम्नलिखित देशों में कहाँ संघात्मक शासन नहीं है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि संघात्मक शासन आपसे पूछ रहा है कहाँ पे नहीं है, तो भारत, बेल्जियम, संयुक्त राज्य अमेरिका या श्रीलंका। तो जो संघात्मक शासन आपका नहीं है वो बेल्जियम में आपका संघात्मक शासन नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए नौ नंबर का कि महात्मा गांधी का विचार था, तो महात्मा गांधी जी के विचार क्या थे, तो ये आपको बताना है। जैसे आपका ऑप्शन है धर्म को कभी भी राजनीतिक से अलग नहीं किया जा सकता, धर्म का राजनीति से कोई संबंध नहीं है, धर्म और राजनीति अलग-अलग है, या इनमें से कोई नहीं। देखिए महात्मा गांधी जी का जो विचार था वो था कि धर्म को कभी भी राजनीतिक से अलग नहीं किया जा सकता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला दसवां नंबर देखिए आप, ठीक है, दस नंबर का जो प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा लोकतंत्र से संबंधित है। ठीक है, आपको लोकतंत्र से कौन सा संबंधित है वो बताना है। जैसे यहाँ पे पारदर्शी शासन, वैध शासन या उत्तरदायी शासन या इनमें से सभी। तो जो लोकतंत्र से संबंधित है वैध शासन, पारदर्शी शासन होना चाहिए, उत्तरदायी शासन होना चाहिए। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ग्यारह नंबर का प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में सीढ़ीदार यानी सोपानी खेती की जाती है? तो सीढ़ीदार या सोपानी खेती जो की जाती है आपका उत्तराखंड राज्य में किया जाता है। इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला सही हो जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आप ध्यान रखिए। अगला प्रश्न देखिए बारह नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है? देखिए रबी की फसल का मतलब क्या होता है कि रबी का मतलब होता है कि जो आपके सर्दी के मौसम, जैसे वर्तमान समय में आपका गेहूँ, ठीक है, गेहूँ हो गया, चना हो गया, जो ये बोया जा रहा है सर्दी के मौसम में जो बोया जाता है वो आपकी रबी के फसल के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे चावल, मोटे अनाज, चना या कपास, तो इसमें से आपका रबी की फसल कौन सा है? तो इसमें से आपका चना हो जाएगा रबी के फसल। चना के साथ में आप याद रख सकते हैं कि जैसे सरसों हुआ, सरसों भी आपकी रबी की फसल के अंतर्गत आ जाएगा। गेहूं क्या हो जाएगा, गेहूं भी आपकी रबी की फसल के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। जबकि चावल को आप याद रखिएगा ये आपका आता है खरीफ की फसल के अंतर्गत। खरीफ का मतलब होता है कि जो आपके बरसात के दिन में बोए जाते हैं वो खरीफ के फसल कहलाते हैं, ठीक है, आप इसे याद रख सकते हैं। अगला देखिए तेरह नंबर का, मोनाजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो मोनाजाइट जो रेत होता है उसमें बताना है कि कौन सा खनिज आपका पाया जाता है, ठीक है। तो उसमें जो सबसे अधिक मात्रा में जो पाया जाता है मोनाजाइट में, तो आपका पाया जाता है थोरियम। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन याद रखिएगा। अगला देखिए चौदह नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर का कच्चा माल के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो कच्चे माल के रूप में कौन प्रयोग किया जाता है? जैसे प्लास्टिक हो गया, मोटर गाड़ी हो गया, सीमेंट हो गया या एल्युमिनियम। तो कच्चे माल के रूप में जो चूना पत्थर होता है उसमें जो कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है वो होता है आपका सीमेंट। तो इस प्रश्न का सही जवाब आप सी वाला ऑप्शन को याद रखिएगा। अगला देखिए प्रश्न आप पंद्रह नंबर का, निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति आपका बेहतर थी? 2017 के अनुसार आपका प्रश्न पूछा था, ठीक है। तो किसकी स्थिति बेहतर थी? तो आपकी जो बेहतर स्थिति थी वो थी श्रीलंका की। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए सोलह नंबर का आप सवाल देख लीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सा खनिज धात्विक है, यानी धात्विक खनिज बताना है। तो ये प्रश्न तो आपको कई बार कराए हैं। तो लौह अयस्क जो होता है धात्विक खनिज के अंतर्गत आता है। अगला देखिए, एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन में सम्मिलित है, ठीक है। तो यहाँ पे एक वस्तु का जो अधिकांशतः जो प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन में सम्मिलित होता है तो वो आपका जो होता है प्राथमिक क्षेत्र होता है। कौन सा होता है? प्राथमिक क्षेत्र। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आपको अभी से बता देते हैं कि अब प्राथमिक क्षेत्र हुआ, तृतीय क्षेत्र हुआ, द्वितीय क्षेत्र हुआ, इसको डिटेल में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। इससे क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज हर साल पूछा जाता है, ठीक है। इसके साथ में आप याद रखिएगा जो प्राथमिक क्षेत्र आता है इसके अंतर्गत कृषि को रखा गया है, तो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत कृषि को रखा गया है, ठीक है। अगला देखिए आप अट्ठारह नंबर का कि एंथ्रासाइट का संबंध निम्नलिखित में से किस खनिज से है? तो आपको बताना है कि जो एंथ्रासाइट है ना, इसका संबंध किस खनिज से है? तो देखिए आपका जो एंथ्रासाइट होता है, एंथ्रासाइट का जो संबंध होता है आपका कोयला से संबंधित होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए उन्नीस नंबर का, निम्नलिखित में से किस वर्ष बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना हुई थी? तो इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा कि बांग्लादेश में जो ग्रामीण बैंक उसकी स्थापना कब हुई थी? तो आपका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में बांग्लादेश में ग्रामीण बैंक की स्थापना हुई थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका है बीस नंबर का कि सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों का वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस आधार पर किया जाता है? ऑप्शन है रोजगार की शर्त को देख कर किया जाता है, आर्थिक गति की प्रकृति को, उद्यमों के स्वामित्व को देखते हुए, या उद्यम में नियोजित श्रमिकों की संख्या के आधार पर। तो देखिए सार्वजनिक और जो निजी क्षेत्र का वर्गीकरण जो होता है वो आपका किस आधार पर किया जाता है? तो वो होता है उद्यमों के स्वामित्व पर। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
से आपका प्रारंभ होता है खंड ब। खंड ब में क्या है कि वर्णात्मक फर्स्ट है। यहाँ से आपका देखिए निम्नलिखित निम्न प्रश्नों के उत्तर जो देना है प्रत्येक का अस्सी शब्दों में देना है। देखिए यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पहले आपको बता देते हैं, इन प्रश्नों को देख लीजिएगा। साथ में आपको जो मानचित्र वाले सवाल है आपको मानचित्र भर के दिखाएंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बता रहे हैं इन क्वेश्चनों को देख के आप बोर्ड के एग्जाम में जरूर जाइएगा। देखिए यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन क्या है कि अठारहवीं शताब्दी के अंत में भारत से कपड़ा निर्यात में गिरावट क्यों आई, तो कारण दीजिए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन सभी प्रश्नों का आप जरूर देख के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। यह टोटल चार नंबर का आपका प्रश्न है, ठीक है। देखिए यहाँ पे प्लस है। अथवा में देखिए देखिए उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान अंतर्राष्ट्रीय अर्थशास्त्रियों द्वारा बताए गए कि दो प्रभावों को स्पष्ट कीजिए। आपका ये टोटल ये भी चार नंबर का प्रश्न है। तो जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों के एक बार आप देख लीजिए, इन प्रश्नों को आप एक बार देख के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, ठीक है। अगला देखिए, भारत में राजनीतिक क्षमता के विकेंद्रीकरण के पीछे क्या मूल सोच थी, इस प्रश्न को साथ में तैयार कीजिए। इसके अलावा अथवा में दिया है कि भारत में केंद्र और राज्यों के बीच सत्ता के बंटवारे की किन दो विशेषताओं का उल्लेख करना है, टोटल चार नंबर का। इन सभी प्रश्नों को आप जरूर देखिएगा, ठीक है। देखिए अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप देख लीजिए, एक संसाधन के रूप में मिट्टी के महत्व का उल्लेख करें तथा भारत में पाई जाने वाली किन्हीं दो प्रकार की मिट्टियों का वर्णन कीजिए। एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन क्वेश्चन को आप देख लीजिएगा, ठीक है। अथवा में अभ्रक की उपयोगिता बताइए एवं भारत में इसके किन्हीं दो उत्पादक राज्यों का उल्लेख कीजिए। टोटल ये चार नंबर का प्रश्न रहता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए चौथा नंबर का कि राष्ट्रीय आय तथा प्रति व्यक्ति आय में विभेद कीजिए। देशों की स्थिति की तुलना के लिए इनमें से कौन सी विधि बेहतर है, चार नंबर का प्रश्न रहता है। इसके अलावा अथवा देखिए, विदेशी व्यापार से आप क्या समझते हैं, विदेशी व्यापार को अनुकूल बनाने के लिए किन्हीं दो सुझाव दीजिए। तो जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इनको सिर्फ एक बार आप देख लीजिए ना, एक बार देख लेंगे तो आप आसानी से आप बोर्ड के एग्जाम में लिख सकते हैं। देखिए वर्णनात्मक सेकंड है, देखिए वर्णनात्मक जो सेकंड इसमें छः छः नंबर का सभी प्रश्न रहता है और इसका आंसर जो देना रहता है डेढ़ सौ शब्दों में देना रहता है, ठीक है। देखिए पांचवा नंबर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए है कि सत्याग्रह का क्या अर्थ है, महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए तीन सत्याग्रह आंदोलनों का विशेषता कीजिए। तो महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाए गए तीन आंदोलन जैसे असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, ये सभी तीनों आंदोलन को आप जरूर पढ़ के जाइएगा। हंड्रेड परसेंटेज की गारंटी देते हैं कि आपके पेपर में सवाल देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। अथवा हम देखिए असहयोग आंदोलन कब चलाया गया, इस आंदोलन के किन्हीं दो कारणों की विवेचना कीजिए, ठीक है। तो ये जो बताएं आपको आंदोलन वो जरूर आप पढ़ के जाइएगा, छोड़ के मत जाइएगा, ठीक है।
देखिए छठा नंबर का क्वेश्चन देखिए कि भारतीय समाज में जाति प्रथा अभी भी प्रचलित है, इसके कारण क्या है, इसको समाप्त करने के दो उपाय आपको बताना है। ये टोटल छः नंबर का प्रश्न है। अथवा हम देखिए भारत में महिलाओं के प्रति भेदभाव के तरीकों का वर्णन करना है, टोटल छः नंबर का। तो आप इन प्रश्नों को एक बार ज़रूर देखिएगा। अगला देखिए, गन्ने की खेती के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन कीजिए तथा भारत में इसके किन्हीं तीन उत्पादक राज्यों का उल्लेख कीजिए, ये छः नंबर का। इसके अलावा भूक्षरण से आप क्या समझते हैं, इसको रोकने के लिए कोई चार उपाय बताइए। एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप तैयार कर लीजिएगा। भूक्षरण क्या होता है या मृदा अपरदन क्या होता है, आपकी बोर्ड के एग्जाम में ये दोनों प्रश्न में से कोई एक प्रश्न देखने के लिए जरूर मिलेगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, फिर इसके बाद आपको मानचित्र भर के बताते हैं, ठीक है। देखिए आठवां नंबर है कि प्राथमिक एवं द्वितीय क्षेत्रों की विवेचना कीजिए। आपको बोलेंगे प्राथमिक क्षेत्र और द्वितीय क्षेत्र एवं तृतीय क्षेत्र आप जरूर पढ़ के जाइएगा, आपके बोर्ड के एग्जाम में इस टॉपिक से जरूर प्रश्न देखने के लिए मिलता है। असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों की समस्या की विवेचना कीजिए। इन सभी प्रश्नों को आप देख लीजिएगा, ठीक है। जितने भी प्रश्न बताए हैं सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न ही बताए हैं आपको। चलिए मानचित्र से संबंधित जो प्रश्न है उसको देखा जाए। देखिए आपका मानचित्र से संबंधित जो प्रश्न रहता है, देखिए इसमें दो भाग में बटा रहता है, जैसे नाइन ए और नाइन बी। नाइन ए में पाँच प्रश्न रहेगा पाँच नंबर का, नाइन बी में पाँच पाँच प्रश्न रहेगा पाँच पाँच नंबर का। इस प्रकार आपको मानचित्र से संबंधित दस नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। नाइन ए के देखिए कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के लिए दिए गए दिए गए रेखा मानचित्र में डॉट चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाना है। सही नाम और सही अंकन के लिए एक बटा दो, एक बटा दो अंक निर्धारित किया गया है। देखिए आपके सामने यह प्रश्न है। पहला प्रश्न है कि वह स्थान जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सितंबर 1920 में हुआ था। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा किस महीने में है, सितंबर 1920 में है। तो सितंबर 1920 में जो आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, ये हुआ था आपका कलकत्ता में। कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता में। अब देखिए कलकत्ता में हुआ था। अब इसको मानचित्र पे आप दिखाएंगे कैसे? देखिए ये आपके सामने मानचित्र इस प्रकार से मिलेगा, मानचित्र रहेगा तो यहाँ पे आपको मानचित्र मिलेगा। तो अब देखिए कैसे भरेंगे। देखिए आपको पहले पता होना चाहिए कि कलकत्ता है कहाँ पे। तो कलकत्ता आपका पश्चिम बंगाल में पड़ता है। तो ये है आपका कलकत्ता। देखिए ये जो है मानचित्र में ध्यान दीजिए, ये होता है पस, ये होता है बांग्लादेश। बांग्लादेश के बगल में यहाँ पे जो होगा ये पश्चिम बंगाल होता है, ठीक है। पश्चिम बंगाल में इस प्रकार से बनाइएगा और डॉट बना दीजिएगा। और कौन सा है, नाइन ए का फर्स्ट है और क्या है इसका आंसर, कलकत्ता है, कलकत्ता। इस प्रकार से आप स्वच्छ एवं सुंदर लिखिएगा बोर्ड के एग्जाम में, आपको पूरे नंबर मिलता है इस पे। अगला देखिए आपका जो है सेकंड वाला, वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने नमक कानून तोड़ा था, इस प्रश्नों को आप जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने कम, अ, नमक कानून तोड़ा था, तो कहाँ पे नमक कानून तोड़ा गया था? तो ये तोड़ा गया था आपका डांडी, डांडी से। और डांडी आपका पड़ता कहाँ है? तो गुजरात में। अब देखिए मानचित्र पे आपको गुजरात दिखाना है, कैसे दिखाएंगे? तो ये देखिए आपका ये है आपका मानचित्र। मानचित्र में देखेंगे तो ये वाला भाग आपका पड़ता है गुजरात, और गुजरात में यहाँ पे पड़ता है डांडी, और इस चिन्ह के द्वारा दिखाना है तो इस तरह दिखा दीजिएगा। ये नाइन ए का कौन सा है? सेकेंड वाला है, और सेकेंड में यहाँ पे लिख दीजिएगा डांडी, ठीक। इस प्रकार से इसको भर दीजिएगा। अब अगला प्रश्न देखिए, ठीक है। अगला है थर्ड नंबर का कि वह स्थान जहां जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पे हुआ था? तो ये जो जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था अमृतसर हुआ था, अमृतसर। और अमृतसर पड़ता कहाँ पे है? तो पंजाब में पड़ता है। तो चलिए मानचित्र में आपको बताते हैं कि पंजाब है कहाँ पे। ये आपके सामने मानचित्र है। मानचित्र में देखेंगे तो ये वाला भाग जो होता है पंजाब होता है, और यहाँ पे बनाइएगा इस प्रकार से गोला, और यहाँ से खींचिएगा नाइन ए का कौन सा है? थर्ड है, और यहाँ पे लिख दीजिएगा अमृतसर, अमृतसर, ठीक है। ये हो गया आपका आंसर। अब देखिए अगला देखिए आपका क्या है, वह स्थान जहां महात्मा गांधी का किसान सत्याग्रह आंदोलन हुआ था। तो किसान सत्याग्रह आंदोलन कहाँ से हुआ था? तो ये हुआ था आपका खेड़ा से। तो कहाँ से हुआ था? तो खेड़ा। और खेड़ा कहाँ पे आपका है? तो ये भी आपका गुजरात में पड़ता है खेड़ा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मानचित्र है, मानचित्र में गुजरात यहाँ पे है और खेड़ा दिखाना है तो इसी तरह देखिए इसी के आसपास होता है, यहाँ से बनाइएगा। ये नाइन देखिए यहाँ पे नाइन ए का कौन सा है? फोर्थ है, तो फोर्थ, और यहाँ पे लिख दीजिएगा खेड़ा, खेड़ा, ठीक है। इस तरह आप इसका आंसर लिख लीजिएगा। और ये देखिए आपका कौन सा था? किसान सत्याग्रह था। अगला प्रश्न आपका देखिए है पांचवा नंबर का कि वह जिला जहां चौरी चौरा की घटना घटी थी, तो वह जिला कौन सा है? तो आपका गोरखपुर है, गोरखपुर, ठीक है। चौरी चौरा का घटना कहाँ पे घटा था? तो गोरखपुर। और गोरखपुर आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है। तो देखिए ये आपका है मानचित्र, जब इस प्रकार देखेंगे तो ये आपका है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में इस प्रकार से यहाँ पे डॉट बना के इस तरह खींच लीजिएगा। ये नाइन ए का कौन सा है आपका? फाइव है, और यहाँ पे लिख दीजिए गोरखपुर, गोरखपुर। ये हो गया आपका आंसर। तो इस तरह इस प्रकार से आप मानचित्र के जितने सवाल होते हैं आप कीजिएगा, ठीक है। ये नाइन ए का था। अब चलिए नाइन बी के जो सवाल है वो अभी आपको करा देते हैं। देखिए नाइन बी का है, और यहाँ पे आप क्या करेंगे, देखिए निर्देश, निर्देश दिया है कि दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाना है। पहला है कि उत्तर प्रदेश की राजधानी को नगर को सी चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ है, लखनऊ। अब देखिए इसको मानचित्र पर कैसे दिखाएंगे, तो ये आपके सामने मानचित्र है। अब इस पे दिखाना है तो यह है आपका उत्तर प्रदेश, और यहाँ पे दिखा दीजिएगा बीचों बीच ये आपका क्या है, सी। देखिए किस चिन्ह के द्वारा दिखाना, जिस चिन्ह के द्वारा दिखाना होगा उसको जरूर आप बनाइएगा। और यहाँ पे नाइन बी, ठीक है, नाइन बी का फर्स्ट है और फर्स्ट का क्या है, लखनऊ है, लखनऊ है, ठीक है। इस प्रकार से आपको दिखाना रहेगा। समझ में आ गया कैसे दिखाना है। अगला प्रश्न आप देखिए, नर्मदा नदी पर बना एक बांध, ठीक है, बराबर चिन्ह के द्वारा दिखाना है कि नर्मदा नदी पर बना एक बांध आपको दिखाना है ना कि नर्मदा नदी पर बना एक बांध कहाँ पे है। तो एक नदी देखिए आप सभी को बता देते हैं कि नर्मदा नदी पर तो सरदार सरोवर लिख दीजिएगा, सरदार सरोवर, सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध। और ये सरदार सरोवर बांध को याद रखिए कहाँ पे है, तो ये सरदार सरोवर बांध आपका गुजरात में है। तो इस तरह आपका मानचित्र सामने है, मानचित्र में आपका गुजरात कहाँ पे है, तो देखिए ये गुजरात है, तो गुजरात में आपको दिखाना है तो किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, बराबर चिन्ह के द्वारा। तो यहाँ पे आप दिखा दीजिएगा बराबर इस तरह चिन्ह और इस तरह कोष्टक बंद कर लीजिएगा। और यहाँ पे नाइन बी कौन सा सेकंड है आपका, सेकंड में यहाँ पे सरदार सरोवर बांध लिखिएगा, सरदार सरोवर बांध, ठीक है। तो इस प्रकार से आप मानचित्र पे इसको दिखा देंगे। अगला देखिए कि दक्षिण भारत की एक प्रमुख नदी चिन्ह द्वारा दिखाना है, वाई चिन्ह द्वारा, तो कावेरी नदी, कौन सा, कावेरी नदी दिखा दीजिएगा। दक्षिण भारत की एक नदी जो दिखाना है तो कावेरी नदी। अब ये कावेरी नदी है कहाँ पे, तो ये आपका जाता है तमिलनाडु से, ठीक है। कहाँ से जाएगा आपका ये, देखिए तमिलनाडु से होके जाता है। तो यहाँ पे वाई चिन्ह के द्वारा दिखाना है, तो इस तरह वाई बना लीजिएगा और इस तरह इसको घेर लीजिएगा। और देखिए कौन सा प्रश्न है, तो नाइन बी का, ठीक है, नाइन बी। और ये कौन सा है, तीसरा नंबर है आपका, तीसरा नंबर। और यहाँ पे कावेरी नदी दिखा दीजिए, कावेरी नदी दक्षिण भारत की एक नदी हो गया ना कावेरी। तो ये देखिए दक्षिण भारत नीचे होता है, इस, इस चीज़ को जानते रहिए, दक्षिण भारत नीचे मतलब है, ठीक है, ये वाला भाग दक्षिण भारत होता है। अब देखिए अगला प्रश्न आप देख लीजिए कि भारत के किसी एक जूट उत्पादक राज्य चिन्ह द्वारा दिखाना है कि भारत के एक जूट उत्पादक राज्य, तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, पश्चिम बंगाल। कहाँ पे, पश्चिम बंगाल दिखा दीजिएगा, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल, देखिए बंगाल, ठीक है, बंगाल, पश्चिम बंगाल। और देखिए मानचित्र पश्चिम बंगाल अभी आपको बताएंगे पश्चिम बंगाल कहाँ पे, यहाँ पे है। देखिए किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, इस चिन्ह के द्वारा, तो ये चिन्ह आप बना लीजिएगा आर जैसा, देखिए आर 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 इस तरह करके ये दिखा दीजिएगा। और यहाँ पे नाइन बी का फोर्थ है और यहाँ पे दिखा दीजिएगा पश्चिम बंगाल, ठीक है, यहाँ पे लिखिएगा पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे मानचित्र में भरना रहेगा, ठीक है। अब देखिए अगला क्या है आपका सवाल कि भारत का एक परमाणु ऊर्जा केंद्र का नाम चिन्ह के द्वारा दिखाना है। तो देखिए भारत का एक परमाणु ऊर्जा केंद्र का नाम आप याद रख सकते हैं तारापुर, तारापुर। और तारापुर पड़ता कहाँ, तो महाराष्ट्र में पड़ता है, महाराष्ट्र में, ठीक है, तारापुर कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। तो अब देखिए मानचित्र है और महाराष्ट्र है कहाँ पे, तो ये है आपका महाराष्ट्र। और इसमें दिखा दीजिएगा किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, तो ये चिन्ह आपको जरूर ध्यान रखना है कि किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है। तो इस प्रकार से चिन्ह बनाना है आपको और इसको ऐसे घेर के और यहाँ पे तारापुर दिखा दीजिएगा। नाइन बी का लास्ट है फाइव और यहाँ पे तारापुर दिखा दीजिएगा। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या दिखाएंगे आप, तारापुर। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको जो मानचित्र वाले जो क्वेश्चन रहेंगे जैसे आपको समझाएं इस तरह बोर्ड के एग्जाम में एकदम भरिएगा, आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपके जो सामाजिक विज्ञान के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आप सभी को बताएं, बहुविकल्पी जो प्रश्न थे इंपॉर्टेंट वो बताएं, और मानचित्र से संबंधित जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी बता चुके हैं। तो इन प्रश्नों को आप प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा, आपको बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज गारंटी देते हैं कि यही सब सवाल आपको देखने के लिए मिलेगा। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।